हेलो वीवर्स वेलकम चू मैं चैनल सुनीट गारेकर रायाइट और वी आ लर्निंग 10 स्टैंडर्ड इंग्लिश लेसंस और जस्ट वी आर अन इंकाउंटर फ़ पेशल काइंड हम इस लेसंड पर है तो पिछले वीडियो में आपने देखा कि किस तरह मैं जब किताबों में म इतने में यह जो कवे हैं जो सब को चेह चाहता है पंचो कि यह सब की आवाज इतनी जबर्दस हो गई थी कि इस सब का डिस्ट बस इतना जबर्दस बढ़ गया था कि जो मैं silently मेरी एडवेंचर की जो किताब पड़ रहा था कि उसे मझे साइड में रखकर मुझे बाहर आना ही पड़ा the curiosity got the better of me leaving the book aside I rushed to the veranda to see what was going on I glanced towards the roof of the clubhouse and saw something horrible a big male langur apparently the leader of its group was holding a baby langur in his hands and mercilessly biting it all or with a definite intent to kill मैंने भार आते ही देखा कि एक जो लंगूर है शैतान लंगूर कहो या पूरे लंगूरों का बॉस कहो उसने एक छोटे से पिल्ले को अपने जकड लिया और उसको पूरी तरह से मतलब हर तरफ उसको बाइट कर रहा है मतलब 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 उसको ऐसे खरोच जखमी कर रहा है तो और उसके तरफ जो helpless mother of the baby and the lesser members of the langur group were scattered on the roofs of the buildings nearby watching the baby being killed I recalled the terrible custom in the animal man according to which a dominant whale and usually does not allow another male baby or adult to survive within the group तो उसकी लंगूर की मम्मी जो बच्चा था उसकी मम्मी जो है तो और अदर जो लंगूर है सब इदर उदर से उसको देख देख रहे थे तो मुझे एक बात मेरे जहन में आ रही है कि ये जो लंगूर जो होते है तो इन में मतलब जो मेल लंगूर होता है वो दूसरे एक छोटा हो या अडल्ट हो किसी भी मेल लंगूर का आना पसंद नहीं करते उनकी जुन में खाली अकेला वही होता है मतलब कोई भी एदी आता है तो उनके ग्रुप के अंदर तो उसे वो मार देता है या तो फिर बगा देता है तो ये सब हो रहा था मैं मेरी आखों से देख रहा था मेरी कुछ भी देरी नहीं एक लकडी उठाई और उसके तरफ जोर से फेग दी ये जो शैतान लंगूर है उसकी तरफ और मेरी इस हरकत की वज़से तो उस लंगूर पर कोई परी नाम नहीं दिखा लेकिन जो ये जो चोटे-चोटे कुटे जो थे साइड में जो भूक रहते उनको जोश आ गया मेरी मेरी इस हरकत का तो बहुत अच्छी बात है दए चेंश सरकंस्तरंसेंसे अन दसरण एक्सपेक्टेड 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 एक्सपतर दो फथर तीन फथर चार पतर वह लकडी और कुटे भूक रहते इन सब चीजों का उस पर इतना बहानग पतलब अस्र हो गए ऐसने वह छोटे बच्चे को छोड़ दिया और चोडु देते ही जो स्लोपिंग रूफ जो होती है घर के ऊपर की उससे घसर गुंडी जैसी होती है यह स्लाइट जो होती है तो उस तरश से घसर घसर ते वह आ गया और आते ही मैने वराने के उपर गिर में कामियाब हो गया अधर बेबी वाज लिस्टलेस एंड एपिर तो बेड़ एड़ इस बोड़ी स्टार्टेट तो स्लाइड डाउन एक्साइटमेंट ऑफ पैक अव डॉक्ट गूड किल एंड मिल को नीचे गिरते गिरते मतलब सब कुट्टे जोल बहुत खोश हो रहे थे उनको लग रहा है कि अभी अपने को रेड़ी मेट तो खाना मिल गया अभी क्योंकि इस बंदर के पिले में कोई जान है नहीं अभी हमारे से उसको पकड़ने हो अलों को है नहीं हम पकड़ेंगे और हमारी आज की रात मतलब मेजवानी है पार्टी हो जाएंगे हमारी तो और दस्त इस सोच में वो कुदते थे लेकिन मैंने उपर के उपर वो पूछ पकड ली उपर के और उसको बचा लिया I managed to catch hold of baby lungo's tail just as it tipped over the edge of the tail roof. The baby appeared inert and lifeless. It was indeed a male baby. मतलब ऐसे लग रहा थी कि जैसे इसमें कुछ जान है ही नहीं. powerless, motionless हो गया था तो और मैंने देखा कि वह चोटा सा बच्चा, male baby ही था. By this time my parents and sisters have come out on the veranda and were witnessing my rescue operation. Some of our neighbors had also gathered in the distance. मेरी जो मम्मी, पापा और मेरी चोटी बहन जो है जो खाना करें बच सो रहे थे वो इस सब हल चोल के वज़े से जागर वो सब मेरा rescue operation यह जो मेरा encounter है यह वो सब देख रहे थे, कुछ पोड़ो से भी आ गये थे, दूर से देख रहे थे. I took the baby langur to our backyard and gently laid him on the floor inside the poultry coop. हमारी यह पोल्टरी कूप था, यह जो मुर्गिया रखने का कूप जो होता है, तो उसके अंदर मैंने वस लंगूर को लाया और उसके अंदर वहापर प्रग दिया. His body was full, deep bite marks and scratched blood was oozing from some of the wounds. The baby remained motionless. My father provided first aid to clean the wounds and stop the bleeding. I was revealed to find out that the baby was breathing even though his breathes were shallow. वो मुर्गियों के स्कूप के वास रखने के बाद में मैंने देखा कि पूरी तरह से वो जखमी हो गया था, खून निकल रहा था उसका. तो मेरे पापा ने first aid kit लाके दी, तो मैंने उससे cleaning करना शूरू किया, उसके bleeding जो हो रही थी, पूरी wound जो है, तो मैंने साफ कर लिये और मैंने देखा, कि यह जो छोटा लंगूर है, सास ले रहा था. वो जो सास ले रहा था, मतलब मेरे भी जान में जाना गई. मेरे उे पीजा है किव डिय हुड ही जाना टीर के से अवड ब्लेझ के विल्म से कना दोल आए जारू फे जा मैंने जाएर ल ci वाखना है धी जा पिजाने जाना जाने जाआ अना मेरे रहा है जा तू तो हुड इजार का याने मतले बटी कि अो बंदाने किर यहां जाने व ठेकिंग हेसिस्टेंस बाइट बाद में मैंने उसकी जान दिखाई दी तो फिर मुझे बहुत खुश हुई मैंने थोड़ा सा पानी लिया उसकी उपर डाल दिया ऐसे डालते बराबर ऐसे जट पटाया और उठकर बैड़ गया तो मुझे बहुत खुश हुई सब जो लोग देख रहे थे ममी सिस्टर जो देख सभी को बहुत खुश होगी और यह ऐसे थंडी से जैसे कापते हैं तो वह ऐसे कापने लगा ऐसे जैसे जैसे कि पत्या हवा से मतलब यह होती है तो उस तर से वह कापने लगा और एक छोटी छोटी शबारी आखे उसके ऐसे चमक रहे जैसे कि सचमुष एक छोटा बच्चा ऐसे कंडिशन में से बज गया और रो रहा हूँ वह लंगूर का पिला छोटा सा बच्चा सचमुष रो रहा था इंसान की तरह और मैंने उसको एक केला चील के केला खाने को दिया उसने जट से पकड़ लिया और गटक गटक करके अटेंशन वस फिक्सट बचल रहरा का फिकल का बेदेशन में सुपने और गटक के लिए ए नशेखोंसरी के लूए अच्छी के रगट स्ट था OF रहा है इस लगा कि कोई मुझा बच्छी ऊट्चीं की आज़ और इदर अधर आज़ एसे अडर हुआ लगा तो मुझे आस कि कोई मुझे मुझ पर किसी की नजर है तो फिर मेरे ध्यान में आए कि हमारे कीचन के उपर जो है ना तो उसकी मम्मी लंगूर की बैटी हुई थी और वो मेरे तरफ देख रहे थी बच्चे के तरफ देख रहे थी लेकिन उससे तसली हो रहे थी कि अपने बच्चे को कोई भी कुछ नहीं करेगा मतलब यह चोटा बच्चा है तो मेरे बच्चे को खायाल रख रहा है उसको खाने को दिया यह सब चीज़े जो है न तो वह बड़ी बार की से बार काई से वह देख रही थी मम्मी तो यह सब मेरी नजर उसकी तरफ गई तो फिर वो मतलब बहुत ही बच्चे को भी अपनी मम्मी दिखा ही दी और वह जो चो दीरे दीरो रहा था उसने बड़ी जोर जोर से रोना शुरू कर दिया है और रेट्रेटेट फॉम दोर ओव दो कूप तो अलाव हर मदर ऐसस्टू हर बेबी और मैंने मेरे ध्यान में आगए कि बच्चे भी रो र देखेंगे हमारे अगले वीडियो में तो बच्चो फिर आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे आगे के वीडियो में थैंक्यू वेरे मच्च किप वाचिंग